नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारा Rashifal Dham यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुंभ राशि फल के बारे में कि यह दिन कुंभ राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, किन किन चीज़ों से इनको फायदा होगा और किन चीज़ों से इनको सावधान रहना होगा, इनके लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाएं, जिससे समय समय पर हमारे न्यू वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कैसा रहेगा कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन। सबसे पहले बात करते हैं क्या आज आपके लिए पॉजिटिव रहने वाला है। घर परिवार संबंधित कामों में व्यस्तता रहेगी। अपने बुद्धि और चतुराई से महत्वपूर्ण कामों को कर पाएंगे। आध्यात्मिक और ज्ञानवर्धक साहित्य को पढ़ने में भी समय व्यतीत होगा। भावनात्मक रूप से अपने आप को सशक्त महसूस करेंगे। घर में किसी नवीन वस्तुओं को खरीदारी में समय व्यतीत होगा। आप अपने कार्य को पूरा जोश से, उत्साह से पूरा करेंगे। कुछ समय किसी धार्मिक स्थल में व्यतीत करने से मानसिक सुकून और शांति की प्राप्ति होगी। आपकी रचनात्मक प्रतिभा और योग्यता खुलकर लोगों के सामने आएगी। राजकीय कार्यों में सफलता मिलेगी। नई योजनाओं तथा नए उपक्रम के लिए समय अनुकूल है। बच्चों की किसी समस्या को सुलझाने में आपका महत्वपूर्ण सहयोग रहेगा। घर परिवार तथा रिश्तेदारों में आपका वर्चस्व कायम रहेगा। किसी धार्मिक आयोजन में शामिल होने का अवसर भी मिल सकता है। दोस्तों, राजनीतिक तथा सामाजिक कार्य में वर्चस्व बढ़ेगा। किसी प्रेरित व्यक्ति से मुलाकात आपके व्यक्तित्व में निखार आएगी। विद्यार्थी वर्ग अपने भावी लक्ष्यों की पूरी तरह से केंद्रित रहेंगे। आर्थिक रूप से समय की गति आपके पक्ष में रहेगी। किसी भी कठिन से कठिन काम को आप अपनी हिम्मत और साहस से पूरा करने में समक्ष रहेंगे। विद्यार्थियों को पूरा ध्यान अपनी पढ़ाई पर रहेगा। परिवार व काम का दायित्व बढ़ेगा, लेकिन आप उसे बखूबी संभाल भी लेंगे। बुजुर्गों की सलाह व अनुभव का लाभ अवश्य उठाएं। आज आप जो भी कार्य करेंगे उसका शुभ परिणाम आपको प्राप्त होगा। विद्यार्थी वर्ग अपना होमवर्क समय पूरा पर कर लें। घर की मरम्मत या कोई नया घर खरीदने संबंधी योजना भी बनेगी। चलिए दोस्तों, इसी के साथ बात कर लेते हैं नेगेटिव की। कोई अशुभ समाचार मिलने से मन में कुछ परेशान रह सकता है। इस समय किसी भी को आलोचना या निंदा करने में अपना समय नष्ट न करें, क्योंकि इसका नकारात्मक प्रभाव आप पर ही पड़ेगा। संतान की करियर अथवा विवाह को लेकर भी चिंता रहेगी। प्रिय मित्र के साथ किसी बात को लेकर रिश्तों में कड़वाहट आ सकती है। अपने कार्य को गंभीरता से करें, क्योंकि छोटी छोटी सी गलतियां का बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ सकता है।
इस समय लोग आपसे किसी न किसी स्वार्थ की भावना से ही मिलेंगे। धन प्राप्ति के कार्य में कुछ रुकावटें आएंगी। आपके द्वारा कोई ऐसा काम हो सकता है जिससे आपकी निंदा आलोचना होगी, इसलिए सावधान रहें। किसी घनिष्ठ मित्र या परिजन के साथ कोई नकारात्मक घटना घटित होने से आपको दुख की अनुभूति होगी। किसी रिश्तेदार के साथ बहस की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, जिसकी वजह से कुछ तनाव रहेगा। रुपए पैसे के मामले में भी हाथ तंग रहेगा। दोस्तों, इस समय दकिया अनुसार विचारों से निकलकर आधुनिक विचार को स्वीकार करें। विरोधियों की गतिविधियों पर भी नजर रखें। दैनिक कार्य को निपटाने में कुछ व्यवधान आ सकते हैं, इसलिए बहुत अधिक सतर्क रहने की आवश्यकता है। इसमें ऋण लेने की बचना आवश्यक है। युवाओं को प्रतिस्पर्धा के क्षेत्र में बहुत अधिक चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, दोपहर बाद परिस्थितियां कुछ प्रतिकूल हो जा रही है। अचानक ही कोई चिंता की स्थिति बनेगी। चलते कार्य में कुछ विघ्न उत्पन्न हो सकता है। बच्चों की भविष्य संबंधी किसी बात को लेकर भी परेशानी रहेंगे। दोस्तों, बात करते हैं व्यवसाय की। बिजनेस में उन्नति के ऑफर मिलेंगे। आयकर, सेल टैक्स संबंधी गतिविधियों में व्यस्तता रहेगी। अपने सहयोगियों तथा कर्मचारियों के साथ किसी बात पर उलझने की अपेक्षा समझदारी तथा धैर्य से परिस्थितियों का समझाने में कोशिश करें। ऑफिस के माहौल में किसी प्रकार की गलतफहमियां उत्पन्न हो सकती है। कार्यस्थल पर सहयोगियों, गतिविधियों और क्रियाकलापों पर कड़ी नजर रखें। आपको कोई महत्वपूर्ण योजना सार्वजनिक हो सकती है, जिसकी वजह से आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा, परंतु कोई रुका हुआ या उधार दिया हुआ पैसा वापस मिलने से आर्थिक स्थिति बेहतर हो जाएगी। व्यवसायिक कोर्ट के संबंधी मामला जो पिछले काफी समय से रुका हुआ था, आज वह उसमें कुछ सकारात्मक रिजल्ट मिल सकते हैं। बेरोजगार लोगों को भी रोजगार के मौके मिलेंगे। ऋण संबंधी कोई समस्या सामने आ सकती है। अपना काम निकलवाने के लिए कई हथकंडे अपनाने पड़ेंगे। पारिवारिक बदलाव की कुछ समस्याएं बन रही है, जो भविष्य में तरक्की देने वाली है। रुके हुए कामों पर निपटाने का उचित समय है। जनसंपर्कों के मामले में आप पहले से अधिक सशक्त का ऊर्जावान महसूस करेंगे। नौकरी पेशा लोगों के अपने अधिकारियों के साथ संबंध अच्छे रहेंगे। मीडिया से जुड़े लोगों को रचनात्मक क्षमता विकसित करने की जरूरत है। कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी, नई योजनाएं भी बनेंगे। ऑफिस में प्रेजेंटेशन सराहनीय रहेगा, परंतु इस समय दूसरों पर उम्मीद रखने की अपेक्षा अपनी कार्य क्षमता द्वारा ही कार्य को अंजाम देना उचित रहेगा। दोस्तों, कार्य क्षेत्र में नई योजनाएं बनेंगे और उन पर अमल भी होगा। फायदेमंद यात्रा का भी विचार बनेंगे। विरोधी परेशान कर सकते हैं। टैक्स संबंधी मामलों में भी कुछ परेशानियां आ सकती है, इसलिए इन कार्यों को समझकर पूरा करें। दोस्तों, वहीं बात करते हैं लव लाइफ की। पति पत्नी में आपसी सामंजस्य का भाव बना रहेगा। परिवार के साथ कोई मनोरंजन संबंधी यात्रा का भी प्रोग्राम बन सकता है। दाम्पत्य जीवन सौहार्दपूर्ण रहेगा। परिवार के सदस्यों के बीच आपसी तालमेल बेहतर बना रहेगा। प्रेम प्रसंग परिवार में उजागर हो सकते हैं। दाम्पत्य संबंधों में मधुरता की स्थिति रहेगी। घर के किसी मूल्यवान वस्तुओं की खरीदारी भी संभव है। घर के बुजुर्गों अपने पोते पोतियों व बच्चों के बीच खुशी का अनुभव करेंगे।
पति पत्नी आपसी सामंजस्य द्वारा घर की समस्याओं को सुलझाने में समक्ष रहेंगे। प्रेम प्रसंगों को लेकर बदनामी व अपयश का योग बना हुआ है, इसलिए सावधान व सतर्क रहें। पारिवारिक एकता बनी रहेगी। संतोष, शांति आदि की झलक आपकी निजी जीवन में साफ दिखाई देगी। घर में मेहमानों के आगमन होगा। घर में सुकून भरा माहौल रहेगा तथा घर परिवार में जिम्मेदारियों को भी आप बखूबी निभाएंगे और रिलैक्स महसूस करेंगे। दोस्तों, बात करते हैं स्वास्थ्य की। स्वास्थ्य में सुधार आएगा, परंतु कभी लापरवाही करना उचित नहीं है। सुरक्षा संबंधी नियमों का पूरा पालन करें। सिर दर्द की समस्या परेशान करेगी, साथ ही दांत के दर्द जैसी तकलीफदायक स्थिति से भी गुजरना पड़ सकता है। स्वास्थ्य संबंधी कुछ समस्या आ सकती है। इस समय अपना खान पान और दिनचर्या को अत्यधिक व्यवस्थित रखना चाहिए। शारीरिक रूप से आप अपने आप को स्वस्थ महसूस करेंगे। घर में सभी सदस्य भी वह स्वास्थ्य संबंधी पूरी सावधानी रखेंगे। सिर दर्द की समस्या रह सकती है। बाहरी खान पान से परहेज करें, अन्यथा स्वास्थ्य को नुकसान पहुंच सकता है। घर के किसी सदस्य के स्वास्थ्य को लेकर चिंता रह सकती है। इसमें किसी भी प्रकार की लापरवाही न बरतें, उचित इलाज लेना आवश्यक है। चलिए दोस्तों, आप बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, घर में तुलसी का पौधा होने से क्लेश दूर होते हैं और परिवार पर माँ लक्ष्मी की कृपा बरसती है। वास्तु दोष को भी दूर करने के साथ साथ इसके औषधीय गुण से भी हमें लाभ मिलता है। पुराणों के अनुसार अधिक मास के दिनों में जिस घर में तुलसी का पूजा होता है वहाँ सुख समृद्धि और भाग्योदय बना रहता है। दोस्तों, हिंदू मान्यताओं के अनुसार, हिंदू कैलेंडर के अनुसार कार्तिक मास में गुरुवार को तुलसी का पौधा लगाना चाहिए, जिसके चलते आपके घर में धन की वर्षा होगी और आपके घर में सुख समृद्धि कभी नहीं खत्म होगी। जिसके चलते दोस्तों आपके घर में सुख शांति बनी रहेगी और धन की बरसात होगी। चलिए दोस्तों, आप बात करते हैं आपके भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग लाल है और भाग्यशाली अंक नौ है। दोस्तों, अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और सच्चे मन से, श्रद्धा मन से कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखें। धन्यवाद।